जिस आफताब अमीन पूनावाला ने अपनी गल्फरेंड अपनी लिविन पार्टनर श्रद्धा मदान के 35 टुकड़े करके उसे मौत की नीन्द सुला दिया वो कैसे जेल में चैन की नीन्द सो रहा है इसका एक वीडियो सामने आया है महस चार सेकंड की इस वाइरल क्लिप में आफताब जेल की जमीन पर कंबल ओड कर सोता नजर आ रहा है उसके बगल में एक शक्स जगा हुआ बैठा है और उसे हैरत भरी नजरों से देख रहा है इसके अलावा जेल का एक सीसी टीवी भी सामने आया है जिसमें आफताब को देखा जा सकता है आपको बता दें कि अब तक की पूच्टाच में आफताब ने अपना जुर्म कबूल कर लिया है उलस के मताबक आफताब जादा तर जवाब अंग्रेजी में दे रहा है उसने श्रद्धा के एक कतल की बात स्विकार करते हुए कहा येस आई किल धर यानि कि हाँ मैंने उसका कतल किया लेकिन आफताब की हरकतों से ये साफ लग रहा है कि उसे अपने किये पर कोई पच्टावा कोई अफसोस नहीं है पुलिस की जाच में ये खुलासा भी हुआ है कि जब घर में श्रद्धा के शव के कुछ टुकडे मौजूद थे उस दौरान उसने अपनी एक नई गल्फरेंट को भी अपने घर बुलाया था इसी से पता चलता है कि आफ़ताप को यकीन था कि वो श्रद्धा का कतल करके अराम से बच निकलेगा बहराल पुलिस अब आफ़ताप के खिलाफ सबूट जुटाने के काम में लग गई है उसे हर उस जगह पर ले जाया जा रहा है जहां उसने श्रद्धा के शरीर के टुकड़े पहेंके थे इस दौरान मीडिया ने आफ़ताप से कई बाद सवाल करना चाहा लेकिन वो चुपी साधे रहा इस बीच मीडिया से बाचीत में श्रद्धा के पिता ने भी बताया है कि वो इस रिलेशन्शिप से खुश नहीं थे और उन्होंने जब इसका विरोध किया था तो श्रद्धा ये कहते हुए घर से चली गई थी कि भूल जाना मैं आपकी बेटी हूँ पिता को इस बात का अफसोस हो रहा है कि काश श्रद्धा ने उनकी बात मान ली होती तो शायद आज जिन्दा होती श्रद्धा के पिता चाहते हैं कि आफताप के भी टुकडे टुकडे कर दिये जाएं उन्होंने कहा कि अभी तो जान चल रही है अभी तक ये कन्फर्म नहीं है कि उसने जो बताया वैसा ही हुआ लेकिन अगर ऐसा हुआ है तो उसे भासी होनी ही चाहिए अगर उसने टुकडे टुकडे किये श्रद्धा के तो उसके भी टुकडे टुकडे कर देने चाहिए पिता विकास मदान ने ये भी बताया कि आखरी बार उनकी अपनी बेटी से बाची 2021 में हुई थी तारीख और महिना तो उन्हें याद नहीं लेकिन श्रद्धा के पिता ने बताया कि उस वक्त भी उन्होंने उसे खूब समझाया था लेकिन श्रद्धा कुछ सुनने को तयार नहीं थी आफताप से मिलने के बाद जैसे उसका विवहार ही पूरी तरब बदल गया था पहले वो नॉर्मल रहा करती थी लेकिन बाद में काफी फैशन करने लगी ये उसकी पहली नौकरी थी और इसी दोरान उसकी मुलाकात आफ अफताप से हुई जिसके बाद उसका पूरा लाइफस्टाइल ही बदल गया एन्बिटी ओनलाइन की रिपोर्ट